सेंधवा शहर में डीओसी में नकली माल की मिलावट करते पुलिस ने पकड़ा। पुलिस के अनुसार सेंधवा के प्राइवेट गोदाम पर डीओसी में नकली माल मिलाया जा रहा था, जिसे महाराष्ट्र भेजा जाना था। सेंधवा में पुलिस द्वारा डीओसी में मिलावट का एक बड़ा मामला पकड़ा गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पीथमपुर स्थित फैक्ट्री से डीओसी मुर्गी दाना से भरा ट्रक सेंधवा गोई स्थित प्राइवेट गोडाउन पर लाया गया, जहां डीओसी में नकली माल की मिलावट की जा रही थी। पुलिस ने बताया कि ये माल नंदुरबार महाराष्ट्र भेजा जाना था, परंतु ट्रक को सेंधवा में रोककर मिलावट करते पकड़ा गया। ट्रक में करीब 400 से 425 बोरी डीओसी भरा था। पुलिस द्वारा माल को जब्त कर थाने लाया गया एवं गोदाम को सील कर दिया गया। पुलिस द्वारा आरोपियों पर मामला दर्ज कर लिया गया है।
ये जो है छः तारीख की रात में इंदौर से, इंदौर के पीथमपुर फैक्ट्री से फैक्ट्री से निकलकर जो डीओसी आया था, सूचना मिली थी कि ये जो है गोई में एक गोडाउन है गोलू राठौड़ का, उसमें खड़ा किया हुआ है और उस ओरिजिनल माल को उतार कर नकली माल मिला रहा है।
क्या कार्रवाई?
उस पे से उसी नाइट में आधा माल जो है गोडाउन में उतार रखा था और आधा माल ट्रक में था। हम लोग मौके पर पहुंचकर, हमारी पुलिस मौके पर पहुंचकर गोडाउन को सील किया और ट्रक को थाने पे खड़ा करवाया। फिर इस संबंध में जांच की गई कि कहाँ से माल आया, कितना माल आया और कहाँ जाना था। तो ये इस माल को जाना था सालवी पोल्ट्री फार्म नवापुरा नंदुरबार, वहाँ जाना था और यहाँ पर अनावश्यक रूप से जो है दो नंबर का काम करने के लिए रोका गया और उसमें माल की मिलावट की जा रही थी। तो जांच पर यह मिलावट करना पाया गया, इसलिए जो है प्रथम दृष्टया अपराध धारा 420 और 407 का प्रकरण पाया गया, जो पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है और जिसमें आरोपी गोडाउन मालिक गोलू राठौड़ है और ड्राइवर है कन्हैया लाल।